अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. और आज है मेरी पहली वीडियो है यूट्यूब पर और आज मैं बनाने लगी हूँ एक क्यूट सा chocolate gift hamper. तो चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होगी एक फोमिंग शीट। उसके ऊपर आप कोई भी गोल चीज़ रख के, राउंड सर्कल में कोई चीज़ रख के उसको ट्रेस करें और इस तरह छुरी की मदद से या फिर कटर की मदद से इसको आराम से काट लें, जिस तरह आपको वीडियो में नज़र आ रहा है बिल्कुल इसी तरह से। और आपको ये दो सर्कल्स एक ही साइज़ के काटने हैं। ये फोमिंग शीट जो है ये पैकिंग में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, तो अगर आपके घर में फ्रिज, ओवन वगैरह कोई इस तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स की जो भी चीज़ें आती हैं उसकी पैकिंग के अंदर ये तो लाज़मी होती है, तो ये आपको घर से ही मिल जाएगी। मैंने तो खैर मार्केट से ली थी, लेकिन आपको घर से इजीली मिल जाएगी। इसके बाद मैंने ली है एक डबल साइडेड टेप और इसको इस तरह से काट के तो हमने जो दो राउंड सर्कल्स जो हमने बनाए हैं उसको एक दूसरे के साथ हमने चिपका देना, जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से उस पर लगाना है और फिर दोनों को हम अच्छे से चिपका देंगे। अब ये जो फोम लगा हुआ है साइड पे थोड़ा सा, इसको हाथों से हमने अच्छे से स्मूथ कर लेना है, क्योंकि इसके ऊपर अभी हमने डबल टेप लगानी है ताकि वो अच्छी तरीके से इसकी साइड्स कवर कर ले और साइड्स पे अच्छे तरह से चिपक जाए। और इस तरह से करके हमने एक ही दफ़ा में सारी डबल टेप लगा देनी है इसकी साइड्स पे। ये नीचे वाले पे लगाई और इसके ऊपर वाले पे भी टेप लगा दी। इसके बाद आप उसको अच्छे से हाथों से प्रेस कर लें, जैसे मैं वीडियो में कर रही हूँ। और अब इसके बाद आपने लेना है कोई भी अपने पसंद की चॉकलेट्स ले लें, मैंने पर्क ली है। और इसी तरह आपने बस इसको खोलते जाना है थोड़ा थोड़ा सा, एकदम से सारा नहीं आपने उसके ऊपर से टेप के ऊपर से नहीं उतार देना, आपने हल्का हल्का सा उसके ऊपर से उसका जो रैपर होता है वो उतारना है और एक एक चॉकलेट करके आपने उसको लगा देना, जिस तरह से आपको वीडियो में नज़र आ रहा है। ये बस फोमिंग शीट को काटना थोड़ा सा मुश्किल काम था, लेकिन उसके बाद तो सब कुछ बहुत मज़े का काम है। आपको बस सीधा सीधा चॉकलेट्स लेनी है और चॉकलेट्स लगा देनी है आपको। तो मुझे तो बहुत मज़ा आया था इसको बनाते हुए, मुझे बल्कि वीडियो देखते हुए बहुत मज़ा आ रहा है।
ये जो हैंडमेड गिफ्ट्स होते हैं इनमें मेहनत तो बहुत लगती है और टाइम भी आपका बहुत लगता है, लेकिन आ, मुझे तो ये हैंडमेड गिफ्ट्स ही अच्छे लगते हैं। आप जिसको भी देते हो उसको एक स्पेशल फ़ील होता है कि भाई इतनी मेहनत करके इतना टाइम लगा के मेरे लिए किसी ने गिफ्ट बनाया है, क्योंकि बाहर से तो कोई भी दे देता है उठा के गिफ्ट। अब ये लास्ट चॉकलेट लग गई है और ये कितना प्यारा लग रहा है, बिल्कुल ये सारा चॉकलेट से कवर हो गया है। और अब इसका दरमियान में क्योंकि सब कुछ खाली है तो इसके अंदर हम रखेंगे कुछ कैंडीज़ और यहाँ मैंने एक्लेयर्स ली है। तो मैंने तो एक्चुअली इसका कलर मैच किया है एक्लेयर्स का। एक्लेयर्स का कलर भी थोड़ा गोल्डन सा है और ब्लू कलर का है, और मेरी जो चॉकलेट थी वो भी थोड़ा गोल्डन और ब्लू कलर उसमें आ रहा था। तो इस तरह से करके अब इसके ऊपर भी हमने ये अगेन इस पर डबल टेप लगाएंगे, जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके से। अब इस डबल टेप के ऊपर हमने अपनी एक्लेयर्स रख देनी है और थोड़ी इस तरीके से रखनी है कि एक्लेयर्स से सारा जो वाइट बेस है वो सारा कवर हो जाए और वो बिल्कुल नज़र ना आए और ऊपर सिर्फ एक्लेयर्स ही नज़र आए। तो इसको हमने अच्छे तरीके से लगा देना है साथ साथ चिपका के।
सारे क्लेयर्स लगाने के बाद मैंने दरमियान से थोड़ी सी जगह छोड़ दी थी और ये जो रेड कलर का बॉक्स है इसमें रिंग थी और ये वाला बॉक्स मैंने इसके सेंटर में बिल्कुल लगा रखा हुआ और वो भी डबल टेप के साथ मैंने इसको चिपका दिया था। और उसके ऊपर ये जो पर्पल कलर का एक रिबन है वो लगा दिया है इसके ऊपर और एक और रिबन लेके हमने उसको बिल्कुल इस तरह जैसे मैं बांध रही हूँ साइड पे, इसको इस तरह से करके टाई कर देना और इसकी भी एक प्यारी सी बो बना देनी है। और ये हमारा chocolate gift hamper बिल्कुल रेडी है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अल्लाह हाफिज़।